हेलो NEET एस्पिरेंट्स, तो यार प्राइवेट बीएमएस की एक मैंने वीडियो बनाई थी रिसेंट में ही कि कैसे सिलेक्ट करें, कौन-कौन से अच्छे कॉलेज हैं। बहुत अच्छी व्यूअरशिप उस पर आई है और बट उस पर छोटा सा एक स्लाइड चेंज हो गया क्योंकि मैंने उस पर मार्क्स बताए हुए हैं, रैंक मैंने नहीं बताई थी। बट अब क्या है, रैंक और मार्क्स में एक बहुत बड़ा ह्यूज डिफरेंस हो गया है बिकॉज जो एक्सपेक्टेड भी बताई थी उस अकॉर्डिंग वो कहीं ना कहीं अब फॉलो नहीं होगा। अब जो फॉलो होने वाला है वो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि भैया प्राइवेट बीएमएस के लिए हिंदुस्तान के अंदर अगर मेरे को बहुत क्वालिटी वाली एजुकेशन चाहिए तो सबसे पहले हम क्या लेंगे, deemed to be university. Five lakh rupees से सिक्स लाख रुपीज़ हमारा per year only tuition fee का बजट होना चाहिए, जिससे हम डीम्ड टू बी यूनिवर्सिटी लेंगे। उसके बाद में स्टेट वाइज कुछ कॉलेज हैं जो कि टॉप कॉलेज की लिस्ट में आते हैं। पहला कॉलेज है एसडीएम हसन, दूसरा है पतंजलि, तीसरा है श्री धन्वंतरी चंडीगढ़, है ना। अब श्री धन्वंतरी चंडीगढ़ के लिए एग्जैक्ट रैंक कितनी चाहिए होगी, one lakh twenty seven thousand eight twenty nine. आप अपनी रैंक से इस रैंक को मैच कर सकते हो, बट ये रैंक एक लाख पच्चीस हज़ार से एक लाख पचास हज़ार तक ये वैरी करती है, क्योंकि लास्ट ईयर हरियाणा की काउंसलिंग पहले स्टार्ट हो गई थी और पतंजलि की बाद में स्टार्ट हुई थी। पतंजलि one lakh eighteen thousand nine seventy eight, scoring इस बार की फाइव सिक्सटी एट मैच कर रही है, लगभग पाँच सौ सत्तर नंबर चाहिए, पाँच सौ पैंसठ से पाँच सौ सत्तर नंबर। अब आप सोचो ना कि भैया इतनी स्कोरिंग है ना, इतनी स्कोरिंग, फिर उसके बाद में इतनी रैंक थोड़ी सी और एक्सटेंड कर लो लगभग, है ना, लगभग पाँच सौ पचास के आसपास, है ना। तो आप जस्ट थिंक इट कि फाइव फिफ्टी में ये मिल रहा है, फाइव सेवेंटी में ये मिल रहा है, है ना। एस डी एम हसन दो लाख रैंक के आसपास मिलेगा, है ना। दो लाख रैंक का मतलब कुछ पाँच सौ मार्क्स के आसपास, है ना, फाइव हंड्रेड स्कोरिंग। अब आप ये सोचो कि पाँच सौ पचास में ये, पाँच सौ में ये, पाँच सौ सत्तर में ये, तो सर गवर्नमेंट कितने मिल रहा है? गवर्नमेंट भाई पाँच सौ पचासी में तो मिल रहा है, पाँच सौ पचासी में जैसे ही मिलना ख़त्म होगा उसके बाद पतंजलि, उसके बाद श्री धन्वंतरी चंडीगढ़ और S D M Hasan. S D M Hasan की मैनेजमेंट कोटे की कितनी फीस है? तीन लाख पचास हज़ार के आसपास, और पतंजलि की दो लाख बहत्तर हज़ार के आसपास इंक्लूडिंग हॉस्टल फी, और बाकी किसी में हॉस्टल इंक्लूडिंग नहीं है। श्री धन्वंतरी चंडीगढ़ तीन लाख सात हज़ार रुपये फीस है, ठीक है। अब अगर हम बात करें डीम टू बी यूनिवर्सिटी का क्या है यार कट ऑफ, तो आ जाते हैं पीडीएफ में। ये डीम्ड यूनिवर्सिटी कट ऑफ है। पहले नंबर पर है भारतीय विद्यापीठ पुणे, ठीक है, पहले नंबर पर है भारतीय विद्यापीठ पुणे।
स्कोरिंग कितनी है? 506 चाहिए भैया, 506। और 426 ये डॉक्टर डी वाई पाटिल है, है ना। और ये सुमनदीप, सुमनदीप के लिए कितना चाहिए? 346। और केएलई यूनिवर्सिटी आई थिंक ये है, है ना, इसको थोड़ा सा मुझे स्लाइड करना पड़ेगा। आई थिंक ये केएलई यूनिवर्सिटी है, कंगावाड़ी, हाँ केएलई है ये। अब जो ये केएलई इंस्टीट्यूट है, केएलई के लिए कितनी स्कोरिंग चाहिए? 5 लाख रैंक के आसपास, और स्कोरिंग कितनी? पाँच तीन सौ बयालीस। तो जस्ट यू थिंक इट कि यार हमको एक ये स्कोरिंग चाहिए। पहले नंबर पे भारतीय विद्यापीठ पे 500 अबव, फिर 426 डॉक्टर डी वाई पाटिल के लिए। इनकी फीस भी बहुत ज़्यादा है, क्वालिटी ऑफ एजुकेशन बहुत अच्छी है। तो ये कुछ कट ऑफ्स थी जो मुझे लग रहा था कि आपके साथ हम शेयर करें, है ना। और इस वीडियो के थ्रू आपको एक ये आइडिया लग गया होगा कि हम अपनी स्कोरिंग को कहाँ पर यूटिलाइज कर सकते हैं, अपनी काउंसलिंग को कैसे टारगेट करना है। डीम्ड यूनिवर्सिटी के लिए ऑल इंडिया कोटे से आपको अप्लाई करना पड़ेगा। स्टेट काउंसलिंग्स के लिए उनके स्टेट काउंसलिंग में आपको पार्टिसिपेट करना पड़ता है। सबके शेड्यूल्स अलग-अलग आते हैं, प्रोसेस अलग-अलग हैं। अगर आप चाह रहे हैं कि सर मेरी काउंसलिंग हो जाए तो टीम को मेरी रीच आउट करिए, हम आपकी काउंसलिंग ज़रूर करेंगे। रिमेंस बहुत कम स्कोरिंग है, बहुत कम फीस है, फीस का बजट 2 लाख, 2.5 लाख, 3 लाख के बीच में है। तो यूपी के लिए रीच आउट करो, यूपी में आपको बहुत सारे ढेर ढेर सारे कॉलेज ऑप्शंस मिल जाएंगे। वीडियो आज की यहीं तक, और इसी तरीके से काउंसलिंग में वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।